आज के लेक्चर में आप सबका गाढ़ा गाढ़ा स्वागत है। आज हम लोग एसआई की पहली क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। यह सिर्फ एसआई की क्लास नहीं है, एक बात इस चीज को ध्यान रख लीजिए, ये एसआई की भी क्लास है, cgpsc प्री की भी क्लास है और आने वाले hostel warden की क्लास है, Vyapam की भी क्लास है। लेकिन जो आपको लेवल जो प्रोवाइड किया जाएगा वो cgpsc pre plus mains का प्रोवाइड किया जाएगा, ताकि आपके बाकी कोई एग्जाम रहे वो आसानी से निकल सके। ठीक है, तो सबसे पहले आज हम लोग पढ़ रहे हैं भारत का आधुनिक इतिहास। भारत का जो आधुनिक इतिहास है, वैसे तो अंग्रेजों के आने के बाद से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन मैं भारत का आधुनिक इतिहास 1885 कांग्रेस की स्थापना से लेके भारत की आजादी तक मानता हूं मैं। ठीक है, मेरे हिसाब से, तो मैं अपने हिसाब से पढ़ा रहा हूं। सबसे पहले हम लोग 1885 कांग्रेस की स्थापना से लेके कांग्रेस की स्थापना से लेके भारत की आजादी तक पढ़ने वाले हैं। ठीक, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, ठीक है, कांग्रेस की स्थापना। कांग्रेस की स्थापना क्यों हुई थी भैया, आखिर कांग्रेस की स्थापना हुई क्यों थी, इस पे बात कर लेते हैं। पहले तो यहाँ पे दिया कि कांग्रेस की स्थापना पीछे स्लाइड में शो हो रहा होगा, डेट शो हो रहा होगा। ठीक है, तो उससे पहले बात कर लेते हैं कांग्रेस की स्थापना क्यों हुई थी। कांग्रेस की स्थापना के जो पीछे है दो तीन रीजन था, या बहुत सारे रीजन थे, ऐसा बोला जाता है। तो कांग्रेस की स्थापना के पीछे का पहले बैकग्राउंड थोड़ा देख लेते हैं। सबको पता है कि भारत जो है उसको सोने की चिड़िया बोली जाती है। ठीक है, एक जमाने में एक जमाने में भारत को सोने की चिड़िया बोली जाती थी, क्योंकि भारत का जो इनकम था, भारत का जो जीडीपी था, पूरी दुनिया का लगभग लगभग 27 से 28% था। या एक तरीके से किसी को समझ नहीं आ रहा है तो ये बोलो कि दुनिया में अगर 100 रुपया है, दुनिया के पास 100 रुपया है, तो उसमें से अकेला जो पैसा है 27 से 30 रुपए के बराबर पैसा अकेले भारत के पास था। मतलब भारत बहुत धनाढ्य देश था। फिर मुगल्स आए, विदेशी आक्रमण आए, जितने भी लोग आए उन्होंने लूटा, लूट खसोट के चले गए। लास्ट में अंग्रेज आए, अंग्रेजों ने भी लूटा खसोटा और वो लोग भी चले गए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सबको पता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति क्यों फेल हुई थी, उसका सबसे बड़ा रीजन ये था, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसको कोई लीडरशिप नहीं मिल पाया था। ठीक है, उसको कोई एक नेता नहीं मिल पाया, उसको कोई एक लीडर नहीं मिल पाया था जो ये बता सके कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कैसे शुरू करनी चाहिए, कहां से शुरू करनी चाहिए, कब शुरू करनी चाहिए और किस तरीके से शुरू करनी चाहिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के असफल होने के सबसे बड़े कारण थे। फिर धीरे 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 भारतीय जो है वो कुछ ऑर्गेनाइजेशन बनाना चालू किए, कुछ संस्थाएं बनाना चालू किए। जैसे भारत का पहला जो राजनीतिक संस्था थी वो जमींदारी एसोसिएशन है, लैंडलॉर्ड एसोसिएशन था। ऐसे बहुत सारे एसोसिएशन बने बने, बंग सभा बना, लैंडलॉर्ड सभा बना, मद्रास सभा बना, लंदन सोसाइटी बनी, बॉम्बे सोसाइटी बनी, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन बना, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन बने थे। लेकिन ये भारतीयों का पूर्ण रूप से नेतृत्व नहीं कर पा रहे थे, असफल हो गए थे। जैसे जमींदारी एसोसिएशन से जमींदारों से रिलेटेड था, तो इसी कारण से आम जनता का प्रतिनिधित्व कर पाए, अंग्रेजों के सामने अपनी बात रख पाए और साथ ही साथ भारत की आजादी में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए कोई संस्था नहीं थी। ऐसे समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को बनाया गया था। एक रीजन ये दिया जाता है कि भारतीयों के लीडरशिप के लिए, भारतीयों के, भारत की जनता के नेतृत्व के लिए कोई एक ऐसी पार्टी होनी चाहिए जो भारत की जनता क्या क्या करे, नेतृत्व करे। इसके लिए कांग्रेस बनाई गई थी, ऐसा बोला जाता है। एक रीजन तो ये है, ठीक है। पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे क्या क्या चीजें हैं यहाँ पे, उसके बाद दूसरा तीसरा रीजन बात करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे पहला चैप्टर आपका इतिहास, आधुनिक इतिहास आपका स्टार्ट हो गया है। तो फाइनली बात करते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि भारत का जो आधुनिक इतिहास है, मैं बता रहा हूं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को मैं मानता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का इतिहास, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कब बनी? 28 दिसंबर 1885 को बनी थी। एक चीज याद रखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की हर साल एक मीटिंग होती थी, मतलब साल में सिर्फ एक मीटिंग होती थी, वो भी 25 दिसंबर से लेके 28 दिसंबर, मतलब दिसंबर माह के लास्ट वीक में लगभग होता था। तो याद है कांग्रेस की लगभग जितनी भी मीटिंग हुई वो दिसंबर महीने में हुई है। तो कांग्रेस की जो स्थापना है वो 28 दिसंबर 1885 को दिन सोमवार को मुंबई में हुआ था, ठीक है। मुंबई में कहां हुआ था? गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय, ग्वालिया टैंक, मुंबई या बंबई बोल लो, वहां पे हुई थी। अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसकी जो मीटिंग थी बंबई में ना होके पहले पुणे में होने वाली थी। कहां होने वाली थी ये? पुणे में होने वाली थी, बट पुणे में प्लेग फैला हुआ था उस समय। उस जमाने में पुणे में प्लेग फैला हुआ था और प्लेग बहुत बीमार, बड़ी बीमारी मानी जाती थी जो चूहों के कारण से होता था, इसलिए पुणे से शिफ्ट करके कहां कर दिया गया? बंबई कर दिया गया था। तो याद रखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सम्मेलन पुणे में होने वाला था, लेकिन शिफ्ट करके उसको बंबई या मुंबई के गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में दिन 28 दिसंबर 1885 सोमवार। ठीक है, इसके संस्थापक कौन थे? याद रखना, इसका कोई संस्थापक भारतीय नहीं था, अंग्रेज था। इसी के कारण से एक डिस्प्यूट चलता है, वाद विवाद चलता है कि वाई कांग्रेस एस्टैब्लिश्ड। ठीक है, तो इसके बारे में भी बात करेंगे। ठीक है, Allan Octavian Hume, A O Hume करके बोला जाता है इनको, ए ओ ह्यूम का को कांग्रेस का फादर, कांग्रेस के पितामह बोला जाता है कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने कांग्रेस को बनाया था। ये कभी भी चेयरमैन नहीं थे, ए ओ ह्यूम कभी भी चेयरमैन नहीं थे, अध्यक्ष कभी नहीं बने थे, ये महासचिव थे। ये 1885 से लेके 1906 के 1905 तक कांग्रेस के महासचिव थे और 1912 में कांग्रेस ने इसको अपना फाइनली संस्थापक घोषित कर लिया, पितामह घोषित कर लिया कि कांग्रेस को बनाने वाला, आईएनसी को बनाने वाला जो व्यक्ति था या जो व्यक्तित्व है वो ए ओ ह्यूम है। एक दो बार पूछा जा चुका है कि ए ओ ह्यूम कौन थे, आर्मी ऑफिसर थे, मंत्री थे, ऐसे ऐसे करके ऑप्शन आया था। ये रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे, अवकाश प्राप्त असैनिक अधिकारी, हिंदी में इतना खतरनाक नाम है, अवकाश प्राप्त असैनिक अधिकारी थे ये। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम जो थे वो एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे जिन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की नींव रखी। ये कभी भी अध्यक्ष नहीं थे, महासचिव के पोस्ट में 1885 से 1905 तक थे। सचिव करके लिखा गया यहाँ पे स्कॉटलैंड का निवासी था। 12 बजे स्थापना की गई थी, 12 बजे मुंबई में स्थापना की गई, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में की गई थी। पहले अध्यक्ष, पहला जो मीटिंग हुआ था उसके जो अध्यक्ष थे ब्योमकेश चंद्र बनर्जी थे। और उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। ये पेपर में कई बार आया है ये कि जिस समय एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने या भारतीयों ने मिल बांट के आईएनसी की स्थापना की, इंडियन नेशनल कांग्रेस के ESTABLISHMENT किया, उस समय who is the viceroy of India, Bharat के वायसराय कौन थे? भारत के वायसराय लॉर्ड डफरिन थे। और बोला जाता है लॉर्ड डफरिन के कहने पे ही एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना की थी। अब बताएंगे क्या था ये भी, ठीक है, अभी आगे चलते हैं। तो यहां तक समझ आया। यहां पे बताया गया है इसका जो आरंभिक नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, इंडियन नेशनल यूनियन था, जिसे दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। तो एक चीज यहां पे सुन लीजिए कि पहले कांग्रेस का नाम क्या होने वाला था? भारतीय राष्ट्रीय संघ होने वाला था, इंडियन नेशनल यूनियन होने वाला था। बट दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया, कांग्रेस।
कांग्रेस जो है एक अमेरिकन शब्द है ये। कांग्रेस पे पहले बात कर लेते हैं। कांग्रेस का मतलब होता है एक अमेरिकन शब्द है। अमेरिका का जो पार्लियामेंट है उसको कांग्रेस भी बोला जाता है। अमेरिका के पार्लियामेंट को क्या बोला जाता है? अमेरिका के पार्लियामेंट को कांग्रेस बोला जाता है। और कांग्रेस का मतलब होता है ग्रुप ऑफ अ पीपल। इसका मतलब क्या है? लोगों का एक समूह। लोगों के समूह को क्या बोला जाता है? पब्लिक के ग्रुप को क्या बोला जाता है? कांग्रेस बोला जाता है। तो कांग्रेस शब्द की उत्पत्ति अमेरिका से हुई है। तो याद रखिए किसके कहने पे दाद मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस रखा गया है, तो वो है दादा भाई नौरोजी, जो पारसी थे। कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। कांग्रेस की पहली अध्यक्षता ब्योमकेश चंद्र बनर्जी ने की। कांग्रेस की दूसरी अध्यक्षता जो था वो कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी करते हैं। पहला मीटिंग कहाँ होता है? मुंबई में। दूसरा मीटिंग कलकत्ता में। कौन करते हैं? दादा भाई नौरोजी। प्रथम अधिवेशन के सदस्यों की संख्या बहत्तर थी। बोला जा रहा है यहाँ पे कि पहला जो आ, मीटिंग हुआ था उसमें कितने लोग गए थे? उसमें बहत्तर लोग गए थे। कितने लोग गए थे उसमें? बहत्तर लोग गए थे उसमें। ठीक। भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना का विचार सर्वप्रथम लॉर्ड डफरिन के दिमाग में आया था। तो मैं फिर से बता रहा हूं, यह बोला जाता है इसके पीछे बहुत बड़ा विवाद है कि कांग्रेस की जो स्थापना है वो अंग्रेजों ने अपने बेनिफिट के लिए, अपने लाभ के लिए किया था। अब कैसे लाभ है उनको बात करेंगे इस पे भी। एक चीज याद रखना कि ये जो पहला जो सम्मेलन हुआ था उसमें ज्यादातर डॉक्टर, ज्यादातर वकील थे, ज्यादातर जो लोग थे वकील या लॉयर थे। जो पहले सम्मेलन में भाग लेने गए थे बहत्तर लोग, वो या ज्यादातर वकील या लॉयर थे। तो यहाँ पे बात किया गया भारतीय राष्ट्रीय संघ की स्थापना का विचार सर्वप्रथम लॉर्ड डफरिन के दिमाग में आया था, ऐसा बोला जा रहा है। ठीक है, अब देख लेते हैं क्या है इसके विचार में। कांग्रेस की स्थापना, जो चीज मैंने बताया वहां चीज थोड़ा डिटेल में लिखा है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना एक अवकाश प्राप्त अंग्रेज आईसीएस, पहले आईसीएस चलता था, आईएएस नहीं चलता था। आईसीएस अधिकारी एलन ऑक्टेवियन ह्यूम द्वारा दिसंबर अठारह सौ पचासी में की गई। इसका प्रथम अधिवेशन पुणे में आयोजित किया जाना था, लेकिन उस समय पुणे में प्लेग फैल जाने के कारण यह अधिवेशन बंबई में आयोजित किया गया। प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को 12 बजे दिन सोमवार बंबई के ग्वालिया टैंक में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ। प्रारंभ में इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ रखा गया था, लेकिन दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसका नाम आईएनसी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस रख दिया गया। यह डिटेल में बता दिया गया आपको, ठीक है।
अब बात करते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन था। मोस्ट आईएमपी पेपर में आ चुका है, at the time of, at the time of establishment of INC who is the viceroy. तो ये वायसराय हमारे कौन थे भैया? भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन था। पहले गवर्नर जनरल का पोस्ट चलता था, लेकिन अठारह सौ अंठावन क्राउन्स लॉ, ताज के नियम के तहत लॉर्ड गवर्नर जनरल का जो पोस्ट है उसको वायसराय कर दिया गया था। तो भारत का जो वायसराय था अठारह सौ पचासी में कांग्रेस के, कांग्रेस का, वो था लॉर्ड डफरिन था। बंबई के पहले अधिवेशन में भाग लेने वाले अधिकतर नेता वकील एवं पत्रकार थे, बता दिया मैंने। इस सम्मेलन में भाग लेने सदस्यों की संख्या बहत्तर थी, जो कि अधिकांश वर्गों का प्रतिनिधित्व करते थे, बता दिया मैंने। इस अधिवेशन के पहले अध्यक्ष कौन थे? ब्योमकेश चंद्र बनर्जी। कहीं के पे डब्ल्यू सी बनर्जी लिखा रहता है। और सचिव कौन थे? ए ओ ह्यूम। इसके प्रमुख सदस्यों में शामिल थे फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, डब्ल्यू सी बनर्जी या ब्योमकेश चंद्र बनर्जी, आनंद मोहन बोस और रोमेश चंद्र दत्त। ये लोग शामिल थे बनाने में। ठीक है, यहां तक हो गई थी बात, यहां बता दिया मैंने। अब बात करते हैं भाई, देखो कई बार पेपर में आया है, यूपी, यूपीपीएससी पेपर वेपर में आया है ये कि कांग्रेस का जो पहला मीटिंग होता है, क्या उसमें सुरेंद्रनाथ बनर्जी या सर सैयद अहमद खान शामिल हुए थे करके। तो याद रखना, सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो थे, स्पेशली मेंशन करके बोला गया है, क्या सुरेंद्रनाथ बनर्जी पहले सम्मेलन में थे? नहीं थे। सुरेंद्रनाथ जो बनर्जी है वो पहले सम्मेलन में नहीं थे। कहां थे तो वो? क्योंकि इसी समय इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस का दूसरा अखिल भारतीय सम्मेलन आयोजित होना था, इसलिए वो नहीं थे। इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस बनाया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी जी ने, तो वहां की मीटिंग में बिजी थे। अठारह सौ छियासी में इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस का विलय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में कर दिया गया था। कुछ दिन बाद ये जो संस्था है इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस, जिसको सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने बनाया था, उसको कांग्रेस में मिला दिया जाता है। अब एक क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सा व्यक्ति जो है वो उसका कांग्रेस से लेना देना नहीं था, तो वो थे सर सैयद अहमद खान। वही सैयद अहमद खान है ये जिन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ आंदोलन चलाया, साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की, कुरान पे जिन्होंने द कॉजेस ऑफ 1857, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के इतिहास के कारण क्या थे, और कुरान पे जिसने टीका लिखा, और जिस इंसान ने कहा था कि हिंदू और मुस्लिम जो है वो भारत माता की दो आंखें है करके, ये सर सैयद अहमद खान ने बोला था। ये जो व्यक्ति था, ये जो महान लीडर था मुस्लिम भाइयों का, इसने ये बोला, मतलब ये जो सर सैयद अहमद खान जो थे ना, वो कांग्रेस के अपोज में थे।
ये कांग्रेस का विरोध करते थे। दो लोग विरोध करने वाले थे, एक सर सैयद अहमद खां थे और एक दूसरे बंदे जो, जो थे वो शिव प्रसाद सितारे हिंद थे, शिव प्रसाद सितारे हिंद थे। ये दो लोग जो थे ना, ये जो दो लोग थे, ये लोग कांग्रेस का क्या करते थे, विरोध करते थे। इसके जगह इसने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था, ठीक है, patriotic association of India. Sir Syed Ahmad Khan और शिव प्रसाद सितारे हिंद ने कांग्रेस का विरोध किया था। ये कांग्रेस के कभी अध्यक्ष भी नहीं बने, ये कांग्रेस के कभी मीटिंग में भी भाग नहीं लिया। इसके जगह इन्होंने पैट्रियोटिक एसोसिएशन नामक, इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन नामक एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था इनके विरोध में। अब देखिए, मैं फिर से बोल रहा हूं, पहली मीटिंग में कौन भाग नहीं लिए थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी भाग नहीं लिए थे, लेकिन ये कांग्रेस के मेंबर थे। सर सैयद अहमद खां और शिव प्रसाद सितारे हिंद ना तो कांग्रेस के मेंबर थे, ना कभी अध्यक्ष बने, न ही कभी ये मीटिंग में भाग लेने गए थे, बल्कि इन्होंने इसका अपोज किया और इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन नामक एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया था। सर सैयद अहमद खान ने ही अलीगढ़ यूनिवर्सिटी 1875 में, साइंटिफिक सोसाइटी 1864 में, 1864 में बनाया था। उल्लेखनीय है कि बाल गंगाधर तिलक कांग्रेस सदस्य होते हुए भी कभी भी इसके अध्यक्ष नहीं चुने गए। बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक जो थे वो कांग्रेस के सदस्य थे, लेकिन वो कभी भी अध्यक्ष नहीं बने थे। याद रखिएगा, बाल गंगाधर तिलक जो थे वो कभी भी अध्यक्ष नहीं बने थे। ठीक है, यहां तक समझ आया आपको। अब जो मेन चीज है उस पर बात करते हैं। ठीक है, मेन चीज क्या है? मेन चीज यह है कि कांग्रेस की स्थापना से संबंधित विवाद या मत या सिद्धांत, कांग्रेस की ESTABLISHMENT से related disputes, votes and principle क्या क्या है, क्यों कांग्रेस बनाया गया था। पहले मैं पढ़ लेता हूं फिर समझाता हूं, आप, आपके सर से ऊपर चले जाएंगे। देखते हैं, ये मेंस का क्वेश्चन है भाई, पीएससी मेंस का, यूपीएससी मेंस का क्वेश्चन है कि कांग्रेस की, आ, की, आ, के, की स्थापना के पीछे का सिद्धांत बताइए। ठीक है, तो पहले पढ़ लेता हूं फिर बात करते हैं। कांग्रेस की स्थापना के पीछे वह दृढ़ दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति थी जिसमें भारतीय जन में पनपते असंतोष व विद्रोह की भावना को नियंत्रित किया जा सके। उसका मानना था कि तत्कालीन वायसराय लॉर्ड डफरिन के परामर्श पर ह्यूम ने इस संगठन को जन्म दिया था, बोला गया है। मैंने एक चीज बताया था कि कांग्रेस की स्थापना के समय गवर्नर मतलब वायसराय कौन थे? लॉर्ड डफरिन थे। कांग्रेस की स्थापना किसने की? ए ओ ह्यूम ने। ये कभी अध्यक्ष नहीं थे, सचिव बने थे। ऐसा बोला जाता है कि कांग्रेस की जो स्थापना है वो लॉर्ड डफरिन के कहने पे A O Hume retired ICS अवकाश प्राप्त असैनिक अधिकारी ने किया था। ठीक है, अब क्यों किया था बोला जाता है, देखो पहले स्टोरी पहले बता देता हूं, फिर एक बार में समझ आ जाएगा। ये पूरा जो राम कहानी है, ये जो पूरा राम कहानी आपको एक लाइन में समझ आ जाने वाली। देखो सुनिए क्या है, अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति होती है, first war of Indian freedom होता है, इंडियन फ्रीडम होता है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का जो पहला होता है, वो अचानक से हो जाता है एकदम। ना तो उसके लिए भारतीय तैयार थे, ना तो अंग्रेज तैयार थे। भारतीय को, भारतीयों को ये नहीं पता था कि हम इतना बड़ा आंदोलन कर देंगे करके, और अंग्रेजों ने तो कभी बाप जन्म में नहीं सोचा था कि ऐसा आंदोलन भारतीयों द्वारा कर दिया जाएगा करके। ठीक है, बड़ी मुश्किल से अंग्रेजों ने उस पे उस आंदोलन को रोका था, बहुत मुश्किल से। किस कारण से, किस आ, किस लिए रोक लिया था? बहुत सारे भारतीय राजाओं ने उनका हेल्प किया था, जैसे ग्वालियर के राजाओं ने, सिंध के राजाओं ने, इंदौर के राजाओं ने, पंजाब के आर्मी वालों ने या पंजाब के राजाओं ने, इन लोगों ने बहुत सहयोग किया था। साथ ही साथ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भारतीयों के पास अस्त्र शस्त्र ये सब नहीं थे, साथ ही साथ कोई अच्छा लीडरशिप नहीं मिला उसको। तो इस कारण से क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जीतते जीतते रह गए थे वो लोग, भारतीय लोग। तो ये जो अंग्रेज थे ये बड़ी मुश्किल से जीते थे। तो अंग्रेज चाहते थे कि ये एक बार जो घटना अठारह सौ सत्तावन की हुई है, जिसको बड़े मुश्किल ढंग से हम लोगों ने निपटाया है, बहुत मुश्किल ढंग से हम लोगों ने भारतीयों को हराया है, ऐसा दोबारा भी हो सकता है। एक बार हो गया तो दोबारा भी हो सकता है, होगा ही दोबारा। ठीक है, तो ये, ये दोबारा ना हो, या दोबारा अगर हो तो हमको अल्टीमेटम मिल जाए, हमको पहले से पता चल जाए। जैसे अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तो अंग्रेजों को पता नहीं था कि ऐसा कोई विद्रोह हो जाएगा करके। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, कांग्रेस की स्थापना के पीछे लॉर्ड डफरिन ने ए ओ ह्यूम को बोला कि तुम भाई कोई ऐसा एक ऑर्गेनाइजेशन बनाओ जो भारतीयों का ही नेतृत्व करे, भारतीयों की बात माने, ठीक है, भारतीयों की बात माने, भारतीयों का ही नेतृत्व करे, भारतीयों के बारे में नहीं सोचे। लेकिन अगर भारतीय कोई विद्रोह करते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति टाइप का अगर कोई विद्रोह और कर दिया जाए और कर देते हैं, तब ये जो भी पार्टी बनाई जाएगी या जो भी ऑर्गेनाइजेशन बनेंगे, इसके माध्यम से हमको पहले पता हो जाना चाहिए कि हाँ भैया भारतीय लोग विद्रोह करने वाले हैं, ताकि अंग्रेज लोग जो है वो क्या हो जाए, तैयार हो जाए। इसका एग्जाम्पल मैं देता हूं, इसका एग्जाम्पल है असहयोग आंदोलन, इसका एग्जाम्पल है सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसका एग्जाम्पल है भारत छोड़ो आंदोलन, इसका एग्जाम्पल है स्वदेशी आंदोलन। कैसे सर बताइए जरा।
भाई लोग, ऐसा है कि स्वदेशी आंदोलन जब होता है तो कांग्रेस जो है वो चीर चीर के, फाड़ फाड़ के, चिल्ला चिल्ला के बोलता है स्वदेशी आंदोलन हम लोग स्टार्ट कर देंगे, इस डेट में स्टार्ट कर देंगे। असहयोग आंदोलन भी आया तो हम लोग असहयोग आंदोलन स्टार्ट करने वाले हैं, बता के क्यों रखे हो भाई, अचानक से करो। सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए 31 जनवरी 1930 तक का डेट दिया गया था कि 31 जनवरी 1930 तक हमारी 11 मांगों को पूरा नहीं करोगे आप लोग तो हम लोग 31 जनवरी 1930 के बाद क्या कर लेंगे, आंदोलन कर लेंगे। उसी के साथ साथ भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन जो था वो 9 अगस्त 1942 को स्टार्ट होता है। यहां पे भी चीख चीख के चिल्लाया गया था कांग्रेसियों के द्वारा, कांग्रेस पार्टी के द्वारा कि <clears throat> हम लोग 9 अगस्त से क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन चालू करेंगे। जैसी 9 अगस्त से 10 अगस्त होता है, भारत के जो बड़े बड़े नेता रहते हैं उन लोगों को गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। तुम चीखते चिल्लाते क्यों हो भाई? हाँ, तुम अपना जो आंदोलन है वो बिना बताए अचानक से स्टार्ट करो ना, ताकि अंग्रेज हड़बड़ा जाए। तो देखिए एग्जाम्पल मैंने दिया ना, कांग्रेस जब आई तो कांग्रेस अब बता बता के क्या कर रहा है, पहले अपनी मांग रखता है, मांग जब पूरा नहीं होती तो एक डेट दे देता था कि हमको इस डेट तक अगर हमारी मांग पूरी नहीं हुई तो उसके अगले डेट से हम लोग क्या चालू कर देंगे, आंदोलन चालू कर देंगे। जिसके कारण से जो अंग्रेज थे ना वो ना सतर्क हो जाते थे कि भैया लोग आंदोलन चलने करने वाले हैं, अपन इसको दबा के रखते हैं, ठीक है। तो इससे क्या हो जाता था, अंग्रेजों को पता चल जाता था और अंग्रेज जो थे वो तैयार रहते थे कोई भी विद्रोह के लिए। तो सिंपल सी बात है, लॉर्ड डफरिन ने एओ ह्यूम के को बोला कि कोई तुम एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनाओ जिससे हमको पहले ही पता चल जाए, पहले से उससे उससे पता चल जाए, पहले से हमको चेतावनी दे दे कि भारतीय कुछ ऐसा बहुत बड़ा कांड करने वाले हैं, ठीक है, या विद्रोह करने वाले हैं। इसी को सेफ्टी वॉल्व थ्योरी बोला जाता है, हिंदी में अभयदीप का सिद्धांत बोलते हैं इसको। तो याद रखिए सेफ्टी वॉल्व का सिद्धांत क्या है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो अचानक से हुई थी, जिसके लिए ना भारतीय तैयार थे, जिसके लिए ना इंडियंस, इंग्लैंड वाले तैयार थे, अंग्रेज नहीं तैयार थे, अचानक से हो जाता है तो अंग्रेज जो थे बड़े मुश्किल से उस आंदोलन को दबा पाए थे। ऐसा इन फ्यूचर भविष्य में ऐसी कोई घटना ना हो जिसकी जानकारी हमको पहले से पता चल जाए, जिसके लिए अंग्रेज पहले से तैयार हो जाए, ताकि किसी भी विद्रोह को दबाया जा सके। इसके लिए कोई एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बना दे मोर दादा करके लॉर्ड डफरिन ने ए ओ ह्यूम को बोला था। तो ए ओ ह्यूम ने ऐसा बनाया था, ठीक है। इसी को सेफ्टी वॉल थ्योरी बोला जाता है, क्या सुरक्षा वॉल्व जिसको बोलते हैं, सुरक्षा कपाट, हिंदी में क्या कहना है, सुरक्षा कपाट, safety valve, safety valve English है, अभय द्वीप। तो याद रखना सेफ्टी वॉल्व का सिद्धांत किससे रिलेटेड है, establishment of INC, Indian National Congress से। अभय द्वीप का सिद्धांत किससे संदर्भित है, किससे संबंधित है, तो वो है कांग्रेस पार्टी से। ठीक है, तो लाला लाजपत राय ने अपना एक मैगजीन था यंग इंडिया, यंग इंडिया में बोला था कि ये जो कांग्रेस बनी है ना, उसके पीछे असली जो दिमाग है वो वायसराय लॉर्ड डफरिन का है, ना कि ए ओ ह्यूम का है। ठीक है, सेफ्टी वॉल का सिद्धांत लाला लाजपत राय ने यंग इंडिया में प्रकाशित अपने एक लेख में दिया था। लाला लाजपत राय के अनुसार ह्यूम को इस बात का विश्वास हो चला था कि भारत में शीघ्र ही भयंकर विस्फोट होने की संभावना है, जिससे ब्रिटेन का भारतीय साम्राज्य विनष्ट हो जाएगा। मैं बोला अठारह सत्तावन में क्रांति हो चुकी थी, इन फ्यूचर और हो सकती है, तो उससे अंग्रेज बचना चाहते थे, इसी कारण से ये क्या बना, यहाँ पे लिखा है देखो, उन्होंने अपने यंग इंडिया में एक लेख में, किसने, लाला लाजपत राय ने कांग्रेस को डफरिन के दिमाग की उपज बताया। कांग्रेस को चाइल्डिश, सॉरी डफरिन के दिमाग को चाइल्डिश ब्रेन बोला है, किसने, लाला लाजपत राय ने कांग्रेस को डफरिन के दिमाग की उपज बताया। मतलब डफरिन ने ही ये दिमाग लगाया था कि कोई एक ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं, तो वो जो ऑर्गेनाइजेशन बना था वो कांग्रेस था, इसलिए बोला जाता है डफरिन के दिमाग की उपज। इसके बाद अपनी बात आगे बढ़ाते उन्होंने लिखा था कि कांग्रेस की स्थापना का उद्देश्य राजनीतिक आजादी हासिल करने से कहीं ज्यादा यह था कि उस समय ब्रिटिश साम्राज्य पर आसन्न खतरों से उन्हें बचाया जाए। मैंने पूरा डिटेल में बता दिया है कि ऐसा कोई खतरा आता है तो पहले ही बता दिया जाता है कि वो लोग सचेत हो जाए। कांग्रेस के लिए ब्रिटिश साम्राज्य के हित पहले स्थान पर थे और भारत के हित दूसरे। देखो यहाँ पे ये बोला गया है यंग इंडिया में हमारे लाला लाजपत राय जी ये बोलते हैं कि कांग्रेस का जो पहला बनाने का रीजन था, कांग्रेस का जो पहला प्रायोरिटी था, मुख्य उद्देश्य था अंग्रेजी साम्राज्य के बेनिफिट पे काम करना, और हुआ भी था। 1885 से लेके 1905 तक, 1905 तक कांग्रेस पार्टी जो थी ना वो अंग्रेजों का हित चाहती थी। क्या हित चाहती थी देखेंगे, ठीक है। कोई यह नहीं कह सकता कि कांग्रेस अपने उस आदर्श के प्रति ईमानदार नहीं रही। मतलब अंग्रेजों का उन्होंने पूरी ईमानदारी के साथ 1885 से लेके 1905 तक साथ दिया था। कैसा साथ दिया था आगे बात करेंगे, ठीक है, आगे बात करेंगे। ये जो टॉपिक है ये अगले लेक्चर में हमको पढ़ना है, तो फिलहाल इसी लेक्चर के साथ हम लोग आज का टॉपिक क्लोज करते हैं फाइनली, ठीक है। इसी प्यार के साथ आप लोगों से विदा लेता हूं मैं। Thank you.